PositiveAtheism Hindi channel प्रेक्षकों को स्वागत। हिंदी के प्रमुख कवि एम ए राजस्वी से लिखी हुई भूदान यज्ञ के प्रधान आचार्य विनोबा भावे जी की जीवन गाथा से अनेक अंशों को जान रहे हैं ना। आज के अंक में साबरमती से सत्याग्रह आश्रम तक इस विषय के बारे में जानेंगे। विनोबा अपनी एक वर्ष की छुट्टियां व्यतीत करके ठीक समय पर आश्रम में लौट आए। गांधी जी ने उनकी इस बात की प्रशंसा करते हुए स्पष्ट लिखा था कि अपने संस्कृत के अध्ययन को आगे बढ़ाने के लिए वे एक वर्ष की छुट्टी लेकर चले गए। एक वर्ष के बाद ठीक उसी घड़ी, जबकि उन्होंने एक वर्ष पहले आश्रम छोड़ा था, चुपचाप आश्रम में फिर आ पहुंचे। मैं तो भूल ही गया था कि उस दिन उन्हें आश्रम में वापस पहुंचना था। विनोबा जी भ्रमण से लौटकर अपने कार्य में व्यस्त हो गए। उन दिनों आश्रम में एक छोटा सा बगीचा था, उसमें काफी पेड़ थे। आश्रम में थोड़ी दूर पर साबरमती नदी बह रही थी। वह बाल्टियां भर भर कर इन पेड़ों की सिंचाई की जाती थी। यह बड़ी कठोर मेहनत का काम था और इसमें लगभग पाँच घंटे लग जाते थे। विनोबा ने इसी काम को करने के लिए अपनी जिम्मेदारी ले ली। लगभग छह मास तक विनोबा पेड़ों की सिंचाई वाला काम करते रहे। फिर उन्होंने छह मास तक भोजन बनाने का काम किया। आश्रम का कोई भी काम नौकरों से नहीं कराया जाता था, बल्कि सभी काम आश्रम के कार्यकर्ता स्वयं करते थे। विनोबा कभी भी शारीरिक श्रम में पीछे नहीं हटते थे। उन्हें श्रम का चाहे किसी भी कठोर कार्य मिल गया, उसे वे पूरी तन्मयता और श्रद्धा से करते थे। यद्यपि उनका शरीर दुबला पतला था, तदपि उनमें प्रबल इच्छा शक्ति थी। इसके कारण वे कोई भी कार्य संपन्न करने का साहस करते थे। एक बार विनोबा की कठोर परिचर्या से प्रभावित होकर गांधी जी ने उनसे पूछा, इतने दुर्बल हो गए हो, फिर भी इतना काम कैसे कर लेते हो? विनोबा ने संयत स्वर में उत्तर दिया कि केवल काम करने की इच्छा शक्ति से। साबरमती आश्रम के व्यवस्थापक भाई मगनलाल बड़े ही कर्मठ और लगनशील व्यक्ति थे। उन्होंने धीरे-धीरे आश्रम में सभी कार्यकर्ताओं को कठोरता से शरीर श्रम और स्वावलंबन का पालन करने का निर्देश दिया।
उनके इस निर्देश के बाद एकाएक कार्यकर्ताओं की संख्या कम होने लगी। भाई मगनलाल को इससे बड़ी चिंता हुई। आश्रम का काम अधिक बढ़ गया था और कार्यकर्ताओं की संख्या कम थी। तब उन्होंने विनोबा जी से परामर्श लिया। विनोबा जी बोले थे, यदि लोग जा रहे हैं तो कोई चिंता की बात नहीं, हमारे नियमों में ढीलापन नहीं आना चाहिए। अपनी आंतरिक व्यवस्था ठीक करने के लिए हमें बगीचे आदि का काम जितना कम कर सके कर लेना चाहिए। यदि हमारे नियमों के अनुसार जीवन व्यतीत करने वाले दो तीन आदमी ही रहे तो वे सैकड़ों ढुलमुल विचारों वाले से अच्छे हैं। विनोबा जी की बात भाई मगनलाल को बहुत अच्छी लगी और उन्होंने आश्रम के नियमों में कोई ढिलाई नहीं की। विनोबा के साबरमती आश्रम में रहने की जानकारी पाकर उनके छोटे भाई बालकोबा और शिवाजी भी वहीं आ गए थे। एक बार तो विनोबा ने उन्हें समझा बुझाकर घर भेज दिया था, किंतु जब वे कुछ दिन के बाद फिर आ गए तो उनकी दृढ़ इच्छा देखकर उन्हें आश्रम में रख लिया गया था। आज के अंक में विनोबा जी ने साबरमती आश्रम में क्या किया हम जान चुके हैं ना। अगले अंक में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।
और कुछ वीडियो के लिए 18 करोड़ ऊपर के व्यूज हासिल किए dr samaram multi channel network समर्पित POSITIVE ATHEISM HINDI CHANNEL को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे हुए घंटे के निशान पर दबाइए।
Please download Samaram multi-channel app and watch your favorite channels from your mobile. App available on Google Play Store and subscribe to the channels.